शिराम जन्भूमी तीर्थ छेत्र न्यास के कोसाध्यक्स पूज्य स्वामी गोविंद देवगिरी जी, महा सचिव सम्मानेशी चम्पत राय जी, देश के कोने कोने से यहां पर पधारे, पूज्य संतजन, अपने अपने छेत्र के नेत्रत्त देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव, रामच्छो के इस पावन पर्व के उसर पर, आधनिय प्रधानमंत्री जी का, मैं आप सब की ओर से, हिर्दै से स्वागत करता हूँ, अविनन्दन करता हूँ, इस उसर पर पधारे, रास्तिय स्वियम सिवक संग के, सरसंग चालक, आधनिय डॉक्टर मोहन भागवजी का, अन्य समागत, अतितियों और महानुभावों का, मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ, अविनन्दन करता हूँ, प्रवुरामलला के भव्य, दिव्य और नब्यधा में बजार्क विराजने की, आप सभी को कोटी कोटी बधाई, पांच सो वर्सों के लंबे अंतराल के उप्रांथ, आज के इस चर्चिर्प्रतिक्षित मौके पर, अंतर मन में भावने कुछ ऐसी हैं, क्योंने ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिल लाए हैं, मन भावुक है, भाव विभोर है, भाव विवल है, निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे, आज इस एतियासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है, हर मार्ग से राम जनभूमी की ओर आ रहा है, हर मन में राम नाम है, हर आँख हरस और संतोस के आँसू से भीगा है, हर जिवा राम राम जप रही है, रोम रोम में राम रमे है, पुरा राष्ट राम में है, ऐसा लगता है, हम त्रेता युग में आ गए हैं, आज रगु नंदन, रागो राम लला, हमारे हिर्दय के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे हैं, आज हर राम भक्त के हिर्दय में प्रसंता है, गर्व है, और संतोष के भाव हैं, आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी, भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई, दर्जन और पीडियां अधूरी कामला लिए, इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई, किन्तो प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा, सिराम जनभू में संभवत्व विश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा, जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने, अपने ही देश में, अपने अराध्य की जनमस्थली पर, मंदिर निर्मान के लिए, इतने वर्सों तक, और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो, संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहुंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्ग ने, जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्दति से उपर उठकर के, राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया, अंततह वासुप आउसर आ ही गया, जब कोटी-कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है, आज आत्मा परफुलित है, इस बात से, कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था, संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए, और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोधी जी का हिर्दै से आभार और अभिनंदन, माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कहे उठा था, कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्विधान से, रामलला के बाल विग्रह के प्राण परतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं, और लौकिक छवी है, हमारे प्रभु की, बिल्कुल वेसे ही, जैसे तुलसी दाश्जी ने कहा, कि नवा कंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुनम, धन्य है वसिल्पी, जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है, बिचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच, मुझे पूजे संतों और अपनी गुरु परंपरा का पूर्णे स्मरण हो रहा है, आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी, जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू में अपनी आहुती दे चुकी है, उनकी पावन इस मिर्थियों को मैं यहां पर कोटी कोटी नमन करता हूँ, सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा, बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए, राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्दू हुआ है, सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख, अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है, भाग्यवान है हमारी पीडी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे हैं, और उससे भी बड़भागी हैं वो, जिन्होंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है, और करते चले जा रहे हैं, जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया, वो सदियों तक अब सिप्त थी, उपेक्सित रही, सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही, अपने ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिद होती रही, चोटिल होती रही, किंतुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है, और भारती समाज ने सैयम बनाई रखा, लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया, और आज देखिए, हर कोई अयोध्या आने को आतुर है, आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभा उतर आया है, दिख रहा है, यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में प्रतिष्ठित हो रही है, पुरा विश्व, दिब्ब्य और भब्य योध्या का साकसाथ कार कर रहा है, आज जी सुन्योची त्यम्ती ब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है, वा प्रत्धान मंत्री जी के दिड़ संकल्प, इच्छा सकते और दूर दिर्ष्टा के बिना संभो नहीं था, कुछ और से पहले एक कल्पना से परे था, कि अयोध्या में एरपोर्ट होगा, यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी, सर्यूजी में कुरूच चलेंगे, अयोध्या की कोई गर्मा वापस आएगी, लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज, आप सब के सहोग से सब साकार हुआ है, सांस्कृतिक अयोध्या, आयुस्मान अयोध्या, स्वच्छ अयोध्या, सक्सम अयोध्या, सुरम्य योध्या, सुगम्य योध्या, दिव्य योध्या और भव्य योध्या की रूपे पुन्डधार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहाँ पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी, नया घाट, गुपतार घाट, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेण परंपरा की कल्चर में पिंग कराई जा रही है, राम बंगमन पत पर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है, नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भुष्यकी जरुपतों को देखते हुए, आधनिक पैमाने के अंसार सभी नगरिये सुप्धाएं भी विक्सित हो रही है इस मोक्सदाइनी नगरि को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों, संतों, प्रयटकों, सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और इसे अग्रसर किया जा रहा है यह एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है यह उस विश्वास की विजय है जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन्द मेंगिकार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है अयोध्या का दिव्य दिपोट्सो नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है और स्री राम लिला की पुनरप्रतिष्टा का समारो भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को समरस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है स्री राम जन्भूई मंदिर की अस्तापना भारत के सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुस्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सिर्राम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिस्था राष्टि ये गौरव का एक एथ्यासिक अउसर है निस्चिंत रहिए प्रवराम की किरपा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कोई बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गडा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब इतो यहां दिपोट्सो रामोट्सो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुजाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं राम लला का विराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है राम राज्य बैठे तिर लोका हरसित भये गये सब सोका रामराज्य भेदभाव रहित समरत समाज का दियोतक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों, बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जनभुई मंदिर के स्वपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों, अभियंताओं, सिल्पियों और सिर्राम जनभुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादिकारियों को हिर्दै से धन्यबाद, पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एथियासिक पूर्णे घड़ी की बधाई आदरिये प्रधान मंत्री जी, आदरिये सरसंग चालक जी, माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महानुभावों का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था, उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चड़ों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश वास्यों को आज की स्रामत सो के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बार्णी को बिराम देता हूँ जै जै सीता राम